हमारे ऊपर जिस तरीके से अत्याचार और हिंसा हुआ है और होने वाला है, विस्तृत रूप से इसके व्याख्यान हम लोग दिए हैं स्पीकर साहब को। स्पीकर साहब हमारे सारे बात बड़ी ध्यान से सुना भी है और अगले तारीख हम दिल्ली के उस पुलिस ऑफिसर के खिलाफ जिन्होंने सुनियोजित तरीके से हमारे एमपीस के ऊपर ब्रिटिश हुकूमत के बाद इस तरीके की घिनौने हमला किए और वो भी खास दिल्ली में, जब ए आई सी सी दफ्तर के अंदर भी घुसते हुए हमारे कार्यकर्ता को, हमारे एमपीस को जिस तरीके से यहाँ के पुलिस वालों ने हमला किया, काफी हमारे एमपीस गहरा चोट भी खाई है और जब थाने में ले जाते हैं, थाने में भी यहाँ के पुलिस वालों ने कल हमारे एमपीस के साथ इस तरीके की बर्ताव किए हैं कि लगता है हम सारे कांग्रेस की एमपीज और कांग्रेस की कार्यकर्ताएं आतंकवादी बन चुके हैं। Rahul Gandhi जी को लगातार तीन दिन दस, ग्यारह, बारह घंटे तक पूछताछ किया जाते हैं, फिर दोबारा बुलाए जाते हैं। देखिए, किसी से कोई पूछताछ करने में हमें कोई परहेज नहीं। हम तो सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि जो भी करो उसमें बदला की राजनीति ना किया करो, हिंसा की राजनीति ना किया करो।